ठीक है, एक और सवाल लेते हैं हम, जहां से किसी ने कहा एक्स वन बराबर root three sine omega t, ठीक है, और एक्स टू बराबर, हम्म, बोलते हैं सपोज साइन ओमेगा टी, नहीं कॉस लेते हैं, कॉस ओमेगा टी, ठीक है। रिपीट फेजर मेथड से करते हैं हम लोग, ठीक है। एक्स वन की वैल्यू क्या है, root three sine omega t, और एक्स टू को अगर हम और सिंप्लीफाई करें, ठीक है, तो ये आ जाएगा one sine omega t plus pi by two, ठीक है। क्वेश्चन क्या था, find superposed SHM equation, ठीक है। तो मैंने सॉल्यूशन लिखा, मैंने ये क्वेश्चन है, सॉल्यूशन। एक्स वन कितना दिया हुआ है, root three sine omega t, और एक्स टू को मैंने सिंप्लीफाई कर दिया, तो मैंने कहा इसको वन कॉस को लिखा sine omega t plus pi by two, omega t plus pi by two, clear है। तो एक्स वन हो गया root three sine omega t और एक्स टू हो गया वन साइन ओमेगा टी। हमें बताया था फेजर वेक्टर एडिशन भी कर सकते हैं और फेजर एडिशन भी कर सकते हैं। फेजर से मैं इसको करना चाहता हूँ, तो ये मुझे ओमेगा टी प्लस जीरो दिख ही रहा है, तो इधर बन गया रूट थ्री रूट थ्री, और इधर क्या बन जाएगा नाइन्टी डिग्री, यानी इधर अगर ये माइनस होता, माइनस कॉस ओमेगा टी होता तो ये माइनस पाई बाई टू होता, प्लस कॉस ओमेगा टी तो प्लस पाई बाई टू, तो ये ऊपर कुछ है, इधर आ गया वन, इधर आ गया रूट थ्री, तो resultant will be parallelogram law से करते हैं इस बार, पैरेललोग्राम बनाया मैंने, तो result will be diagonal of parallelogram, तो डायगोनल की वैल्यू हो जाएगी three root three square plus one square, तो आ जाएगा टू, और ये एंगल आ जाएगा थर्टी डिग्री या सिक्सटी, थर्टी डिग्री। तो आंसर क्या हो जाएगा, ये था sine omega t plus zero, तो ये हो जाएगा x one plus x two बराबर two sine omega t plus thirty degree को कितने रेडियन बोल सकते हैं, pi by six. This is the answer, ठीक है। और कितने ही वेक्टर एडिशन करने हो, दो वेक्टर भी देखे हमने, तीन वेक्टर भी देखे, चार वेक्टर भी देखे, कितने ही वेक्टर ऐड करने हो, इसी तरह से हम ऐड कर सकते हैं। क्लियर है। अच्छा, एक और मजेदार बात है, इंपॉर्टेंट बात ध्यान ध्यान में रखने वाली है कि मैग्नीट्यूड बराबर एम्पलीट्यूड, फेज डिफरेंस बराबर एंगल बिटवीन द वेक्टर्स, और ओमेगा वही रहता है, ओमेगा सेम रहता है, ठीक है। अब नेक्स्ट टॉपिक पे आते हैं हम, सुपरपोजिशन in mutually perpendicular directions, mutually perpendicular direction मतलब एक x में तो दूसरा y में भी हो सकता है और z में भी हो सकता है। ठीक है, तो मजेदार बात यह है कि इसमें कॉम्प्लिकेशंस बहुत बढ़ जाती है, तो कोई हमसे इक्वेशन निकालने के लिए नहीं पूछा है कि SHM की इक्वेशन क्या होगी। Rather they will ask path या trajectory of superposed SHM, ठीक है ना, trajectory of superposed SHM मतलब क्या पाथ होगा या क्या ट्रेजेक्टरी होगा। इन ट्रेजेक्टरीज को हम बोलते हैं Lissajous figures, Lissajous figures, clear है, लिसाजूस फिगर्स। सपोज इसमें हम, अ, पहला लेते हैं केस वन, सेम एम्पलीट्यूड, ठीक है, जैसे मैंने कहा x बराबर a sine omega t, x बराबर a sine omega t, ठीक है, और दूसरा ले लिया y बराबर a cos omega t, ठीक है, सेम एम्पलीट्यूड, ठीक है, दोनों का सेम एम्पलीट्यूड है। अब ट्रेजेक्टरी निकालनी है तो उसको मैथमेटिक्स थोड़ी सी लगानी पड़ेगी, थोड़ी सी लगानी पड़ेगी। तो हम कह सकते हैं sine square theta plus cos square theta बराबर वन। तो बाय सिंपल मैथमेटिक्स हम कह सकते हैं x square plus y square बराबर ए स्क्वायर। तो shape will be circle, shape will be circle, ठीक है। अच्छा, अब इसमें समझते हैं कैसे क्लॉकवाइज घूम रहा है कि एंटी क्लॉकवाइज। ये एक मजेदार सवाल है, क्लॉकवाइज घूम रहा है कि एंटी क्लॉकवाइज घूम रहा है, ठीक है, इसको समझते हैं। तो ये बेसिकली ये एक्स हो गया और ये वाई हो गया। अच्छा, t बराबर जीरो रखो यहाँ पे, ठीक है, ये मैथमेटिक्स समझ में आ गई होगी, होगी आपको कि x square plus y square बराबर ए स्क्वायर हो गया। अच्छा, t बराबर जीरो रखो, दोनों में रखो जीरो, क्या हो रहा है, यहाँ जीरो रखा तो x बराबर क्या हो गया जीरो, और यहाँ जीरो रखा तो y बराबर क्या हो गया a, यानी एक ऐसा पॉइंट है जहाँ x जीरो है y क्या है a, यानी ये t बराबर जीरो पे ये पहला पॉइंट आ गया, t बराबर जीरो पे क्या आ गया, ये पॉइंट आ गया जहां पे x जीरो है और y a है, अब ओमेगा टी बराबर पाई बाई टू रख दो, मतलब 90 डिग्री बाद ये क्लॉकवाइज घूम रहा होगा तो यहाँ पे होगा और एंटी क्लॉकवाइज घूम रहा होगा तो यहाँ पर होगा। आओ चेक करते हैं, ठीक है ना। तो इसमें ओमेगा टी को 90 रख दो दोनों में, ठीक है। आई रिपीट, शुरुआत में अगर किसी का पाथ देखना हो तो हमें क्या करना है, अलग अलग पॉइंट्स लेने पड़ते हैं। मैंने शुरू में ही बताया था ग्राफ मतलब इस डब्बे में दुनिया के सारे ग्राफ आते हैं। तो किसी भी ग्राफ को प्लॉट करना है तो एक्स भी लिखो और वाई भी लिखो और प्लॉट करते जाओ। तो मैंने कहा टी बराबर ओमेगा टी को पाई बाई टू रख दिया, तो ये हो गया a sine pi by two, यानी ये हो गया ए, ठीक है, और ये हो गया a cos pi by two, यानी ये हो गया जीरो, तो ये ए कॉमा जीरो, तो ये अगला पॉइंट आ गया। तो ये इस तरह से क्लॉकवाइज घूम रहा है, क्लॉकवाइज घूम रहा है, ठीक है। इसी में आगे बढ़ते हैं केस वन, अब आते हैं केस टू पर, ठीक है। ध्यान रखना हमने फ्रीक्वेंसी सेम ली है, तो केस टू डिफरेंट एम्पलीट्यूड, ठीक है। जैसे किसी ने कहा x बराबर a साइन ओमेगा टी, ठीक है, या नंबर ले लेते हैं सपोज x बराबर थ्री साइन ओमेगा टी, y बराबर हम लेते हैं सिक्स, इसको भी चलो साइन ही ले लेते हैं, सिक्स साइन ओमेगा टी, ठीक है। तो सिंपल सा दिख रहा है इसमें, हम अगर हम थोड़ी सी मैथमेटिक्स लगाएं, थोड़ा सा कॉमन सेंस लगाएं, तो हम ये सीधे सीधे कह सकते हैं कि y बराबर टू एक्स लिखा है, and this will be a straight line, ठीक है। अगर ये कुछ और मल्टीपल भी होता तो भी ये स्ट्रेट लाइन ही होता, और m की वैल्यू जैसे यहाँ पे टू आई है तो a two by a one हो जाती, a two by a one हो जाती, ठीक है। इसी में एक और केस लेते हैं अपन, जैसे सपोज x बराबर a one sine omega t और y बराबर ए टू, अब साइन की कॉस लेते हैं, ठीक है। इसको अगर ढंग से देखें तो ये उसी तरह का केस है जो केस वन लिखा था, वहाँ एम्पलीट्यूड सेम था, यहाँ एम्पलीट्यूड क्या है, डिफरेंट है। तो क्या कह सकता हूँ मैं, x upon a one sine square theta plus cos square theta बराबर वन। तो ये कुछ शेप बन गया। मुझे ऐसा स्टैंडर्ड शेप आप लोगों ने पढ़ा नहीं, लेकिन क्लास ट्वेल्व में पढ़ेंगे आप। This shape is called ellipse.
E double L I P S E, ellipse, ठीक है। Ellipse, circle is a special case of ellipse. अगर ए वन और ए टू दोनों बराबर हो जाएं तो circle, ellipse will form a circle, जैसा हमने केस वन में देखा। इसमें इंपॉर्टेंट बात है कि हमने दोनों की फ्रीक्वेंसीज सेम ली हैं, फ्रीक्वेंसीज सेम ली हैं, क्लियर है कि नहीं? Case one same amplitude but same frequency, case two is different amplitude. अगला केस देखते हैं जहां पर फ्रीक्वेंसी डिफरेंट है। एग्जाम्पल लिया मैंने, जैसे ये ऐसे ऑसिलेट कर रहा है, जैसे ऑसिलेट कर रहा है, ठीक है। तो किसने पूछा find the ratio of frequency in Y direction upon frequency in X direction, frequency in Y direction, frequency in X direction, ठीक है। इसको समझते हैं हम, ठीक है। इस पे कहीं भी एक पॉइंट पे खड़े हो जाओ और चलना चालू करो। सपोज ये है, यहाँ से क्लॉकवाइज चला या एंटी क्लॉकवाइज चलते हैं, चलो यहाँ से, तो ये आगे गया, फिर वापस आ गया, फिर ये वापस आ गया। यानी अगर मैं यहाँ से यहाँ देखूँ, वापस यहाँ पर आया, ठीक है। वापस से देखते हैं क्या करने वाले हैं हम। हम इसको पूरा चला रहे हैं और देख रहे हैं एक्स में कितनी बार चल रहा है और वाई में कितनी बार चल रहा है। क्लियर है? इसकी कैसे देख सकते हैं, शेडो भी ले सकते हैं, ठीक है। जब इधर शेडो ली तो हम कह सकते हैं ये पहले आगे गया, फिर वापस मीन पर आ गया, पीछे गया, फिर वापस मीन पर आ गया, यानी ये एक ऑसिलेशन कंप्लीट हो गया। ऐसे इधर वापस एक और ऑसिलेशन, यानी एक्स में दो ऑसिलेशन हुए और वाई में नीचे गया और वापस आया, तो वाई में एक ऑसिलेशन। आई रिपीट, एक्स में दो ऑसिलेशन और वाई में एक ऑसिलेशन, यानी फ्रीक्वेंसी एक्स में ज़्यादा होनी चाहिए और वाई में कम होनी चाहिए। इस तरह से हम इसकी ऑसिलेशन फ्रीक्वेंसी निकाल सकते हैं, ठीक है। चलो एक और सवाल इसमें हम करते हैं हम, तो एग्जैक्टली क्लियर हो जाएगा कि क्या हो रहा है, ठीक है। सपोज मैंने ये, अरे बाप रे, ये तो बड़ा कॉम्प्लिकेटेड हो गया, ठीक है। बहुत ही ईजी है, कई लोगों ने आंसर निकाल भी लिया होगा अभी तक, ठीक है। F Y by F X निकालना, F Y by F X, किसी भी एक पॉइंट से स्टार्ट करो, ऊपर गया, नीचे आया, नीचे गया, वापस ऊपर आया, कितना ऑसिलेशन हुआ? वर्टिकल में एक हुआ, वर्टिकल में देखिए ऊपर गया, नीचे आया, नीचे गया, ऊपर आया, तो वर्टिकल में ये यहाँ तक एक ऑसिलेशन हो गया। फिर यहाँ पर एक और दो, तीन, चार, यानी वर्टिकल में हुए चार ऑसिलेशन और हॉरिजॉन्टल में आगे जाके वापस आया तो यहाँ पर एक ही ऑसिलेशन हुआ। आई रिपीट, हमें ऑसिलेशन देखने और आसान तरीका है, लूप्स देख लो, जितने लूप्स होंगे, जितने लूप्स होंगे यानी उतना ही वो चला है, यानी उसके अपोजिट वाले में सपोज एक्स में लूप है चार, यानी एक्स में चार चलने के बाद एक ऑसिलेशन हो रहा है, उतने में वाई में चार बार चल चुका है। इसका मतलब जितने लूप्स हैं उसका इन्वर्स होना चाहिए ratio. I repeat, loop X में चार लूप है, यानी एक्स में चार बार चलना पड़ेगा तब जाके उसका एक ऑसिलेशन होगा। लेकिन वाई में ऊपर नीचे कोई लूप नहीं, यानी वाई में एक बार जाकर ही वापस आ जाएगा, यानी उसका एक ऑसिलेशन एक ही लूप में हो रहा है, यहाँ पर चार लूप में हो रहा है, यानी एक्स में चार चलने के बाद उसका एक ऑसिलेशन हो रहा है, यानी उल्टा हो जाएगा, क्योंकि एक ऑसिलेशन कब होगा, जब वो चार चलेगा। आई रिपीट, तो ये रेशियो आएगा, ठीक है। This is all about simple harmonic motion. I repeat, this is all about simple harmonic motion. आपको कहीं भी कोई डाउट हो, किसी पर्टिकुलर टॉपिक में कहीं भी कोई डाउट हो, उसका वीडियो, उसका वीडियो पॉज करके, रिवाइंड करके, नोट्स बना के, क्वेश्चन सॉल्व करके, बार-बार प्ले करके, जितना ज़्यादा हो सके उसको प्ले करें। आपके पास बहुत सारा टाइम है, आप आराम से जितना हो सके उसको प्ले करें, और डेफिनेटली जितने ज़्यादा क्वेश्चंस लगाएंगे उतनी जल्दी आपका सिलेक्शन जेईई में श्योर हो जाएगा, ठीक है। This is all from my side, thank you.